Hello friends, recipe for all में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ karahi chicken. इसे हम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाएँगे। एक कढ़ाई मैंने गरम करने के लिए रखा है। जब यह गर्म हो जाए तब हम इसे लो फ्लेम में कर देंगे और एक इंच दालचीनी मैंने डाला है। 10 से 12 काजू हम इसमें डालेंगे। हमें इसे लो फ्लेम में ड्राई रोस्ट करना है। लगभग दो मिनट तक हम इसे रोस्ट करेंगे। उसके बाद इसमें हम कुछ और मसाले भी डालेंगे। दो मिनट के बाद मैंने इसमें कुछ सूखी हुई लाल मिर्च डाली है और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च। इसे भी हम लगभग दो मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेंगे। काजू और दालचीनी को ड्राई रोस्ट होने में थोड़ा अधिक वक्त लगता है, इसलिए मैंने उसे थोड़ा पहले डाल दिया था। अब यह रोस्ट हो चुका है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद हमें इसे पीसना है। इसके साथ हम डालेंगे दो टमाटर। तो टमाटर को मैंने यूँ काट लिया है, इसे भी इसके साथ हम मिला लेंगे और हम इसे बारीक पीस लेंगे। पीसने के बाद ये कुछ इस तरीके से होगा। अब इसे एक और रख देंगे और अगली तैयारी करते हैं। एक कढ़ाई में मैंने चार टेबलस्पून तेल गरम करने के लिए रखा है। जब तेल गरम हो जाए तब हम इसे मीडियम फ्लेम में कर देंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे। तीन मध्यम आकार के प्याज को थोड़ा छोटा छोटा काट कर हम इसमें डालेंगे। अब हमें इसे भुनना है। मध्यम से धीमी आंच में लगभग पाँच मिनट तक हम इसे भुनेंगे। हम इसे लगातार चलाते हुए ही भुनेंगे। और अब लगभग पाँच मिनट हो चुका है तो देखिए इसका रंग भी बदल गया है। अब मैं इसमें दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालूँगी। लगभग दो मिनट तक मध्यम आंच में लगातार चलाते हुए हम पकाएँगे, जिससे कि इसके कच्चेपन का स्मेल चला जाए। दो मिनट के बाद हम इसमें हमारे रेगुलर मसाले डालेंगे। मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अच्छी तरीके से इसे हम मिला लेंगे और धीमी आंच में लगभग एक मिनट तक हमें इसे पकाना है। अगर आपको लगे कि मसाले जल रहे हैं तो कुछ देर के लिए आप गैस को बंद भी कर सकते हैं। और अब एक मिनट हो चुका है, हम इसमें अब चिकन डालेंगे। मैंने लगभग 750 ग्राम चिकन इसमें डाला है। इसे मैंने पहले से धो कर रखा हुआ था। अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे और लगभग तीन चार मिनट तक हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है।
और अब हम इसे ढक देंगे और ढक कर धीमी आंच में लगभग पाँच मिनट तक हम इसे पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद मैं इसे देख रही हूँ। अच्छी तरीके से इसे हम मिला लेंगे। मसाले नीचे बैठ जाते हैं, इसलिए इसे बार-बार चलाने की आवश्यकता होती है। और अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक मैंने शुरू में नहीं डाला था। एक बार यह थोड़ा पक जाए उसके बाद नमक डालने से थोड़ा सही रहता है। शुरू में जो हमने मसाले पीसे थे अब हम उसे इसमें डाल देंगे। इसमें हमने जो काजू डाला था उससे इसकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है और ग्रेवी का टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा आता है। अभी यह बहुत ही गाढ़ा है, उबलने के बाद ये और गाढ़ा हो जाएगा, तो इसलिए हमें इसमें थोड़ा पानी डालना होगा, वरना ये नीचे से चिपकने लगता है। यहाँ पर मैं इसमें लगभग 200 सौ एम एल पानी डालूंगी। आपको जैसी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। पानी डालने के बाद एक बार फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। जब यह उबलने को हो जाए तब हमें इसे ढक देना है और ढक कर धीमी आंच में लगभग 15 मिनट तक हम इसे पकाएंगे। 15 मिनट के बाद हम इसे देखेंगे। अब चिकन पक चुका है। अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। तो एक चम्मच गरम मसाला मैंने डाला है। अच्छी तरीके से इसे हम मिला लेंगे और ढककर लगभग एक मिनट तक हम इसे धीमी आंच में पकाएंगे। अब एक मिनट के बाद हम इसे देखेंगे और हमारा ये चिकन तैयार है। इसकी फ्लेम को हम बंद कर देंगे। आप चाहे तो इसे सर्व करने से पहले बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें डाल सकते हैं। इसे आप रोटी या चावल किसी के साथ भी परोस सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी ये चिकन की रेसिपी? मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, ना पसंद आया हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। Thank you for watching.